Hello Friends, स्वागत करता हूं फिर से आप सभी का अपने चैनल MGyan Hindi में। दोस्तों इससे पहले कि आज के वीडियो में आगे बढ़ूं, अगर आप चैनल पर नए हो तभी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर ट्रेन जुड़ी हर इन्फॉर्मेशन और इंडियन रेलवे जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट की इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी। दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर ले और ट्रेन जुड़ी किसी भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप चाहो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर पूछ सकते हो। दोस्तों आप ट्विटर पर भी फॉलो कर ले, इनके लिए मेरा और एक चैनल है Indian Vlogger M Kumar, जिन पर मैं अच्छे अच्छे ब्लॉग बनाता हूँ। आप चाहो तो उन्हें विजिट कर सकते हो, लिंक नीचे है। चल दोस्तों आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमने हमने देखा दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि दोस्तों आज उनतीस फरवरी दोस्तों लालगढ़ से खुलने वाली avadh assam express विलंब से चलने वाली है। कितनी विलंब से चलेगी वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। इसके साथ ही दोस्तों एक मार्च को यानी कि दोस्तों डिब्रूगढ़ से खुलने वाली avadh assam express वो भी दोस्तों विलंब से चलने वाली है। तो कितनी देर विलंब से चलेगी वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, साथ ही दिखाने वाला हूँ। इसके साथ ही दोस्तों चार मार्च को दोस्तों amrapali express जो कि दोस्तों कटिहार से चलने वाली है वो भी विलंब से चलेगी। तो कितनी विलंब से चलेगी वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, साथ ही दिखाने वाला हूँ। इसके साथ ही दोस्तों रक्सौल से जोगबनी के लिए नई ट्रेन चलने वाली क्या कुछ अपडेट वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, साथ ही दिखाने वाला हूँ। इसके साथ ही दोस्तों धरहरा स्टेशन पर दोस्तों रांची गोड्डा एक्सप्रेस और मालदा टाउन पटना एक्सप्रेस रुकने वाली है। तो कब से रुकेगी क्या कुछ अपडेट वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, साथ ही दिखाने वाला हूँ। इसके साथ ही दोस्तों दो मार्च को न्यू जलपाईगुड़ी से खुलने वाले दोस्तों न्यू जलपाईगुड़ी नई दिल्ली सुपरफास्ट ये भी दोस्तों विलंब से चलने वाले हैं। तो कितनी विलंब से चलेगी वो भी मैं आपको जरूर बताने वाला हूँ, साथ ही दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप इन सभी डेट में दोस्तों इन सभी ट्रेनों में ट्रैवल करने वाले हैं तो इस वीडियो को दोस्तों ध्यान से जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इन सभी डेट पर दोस्तों अलग अलग डेट पर ट्रेनें दोस्तों विलंब से खुलने की संभावना है। तो चलिए आप वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहे और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं, जैसा मैंने कहा दोस्तों avadh assam express जो कि उनतीस फरवरी यानी आज दोस्तों जो लालगढ़ से खुलेगी विलंब से, तो यहाँ देख सकते हैं सूत्रों के अनुसार कि दोस्तों उनतीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को लालगढ़ से खुलने वाली एक उनसठ दस avadh assam express तीन घंटा पंद्रह मिनट विलंब से चलेगी। तो दोस्तों ये लालगढ़ से आज यानी उनतीस फरवरी को तीन घंटा विलंब से डिपार्चर होगी। तो अगर आप इस ट्रेन में ट्रैवल करने वाले हैं तो ये अपडेट आपके लिए है। इसके साथ ही दोस्तों एक मार्च यानी कल यानी कि डिब्रूगढ़ से प्रस्थान करने वाली avadh assam express चार घंटे पाँच मिनट विलंब से यानी डिब्रूगढ़ से प्रस्थान करेगी। तो अगर आप इस ट्रेन से ट्रैवल करने वाले हैं तो दोस्तों इसे रिशेड्यूल किया गया है, ये चार घंटे पाँच मिनट कल यानी एक मार्च को दोस्तों प्रस्थान करेगी चार घंटे पाँच मिनट डिब्रूगढ़ से विलंब से। और चलिए जैसा मैंने आगे कहा दोस्तों कि दोस्तों चार मार्च को दोस्तों amrapali express जो कि दोस्तों कटिहार से चलती है अमृतसर के बीच, तो ये दोस्तों देख सकते हैं सूत्रों के अनुसार दोस्तों चार मार्च दो हज़ार चौबीस को गाड़ी संख्या एक संतावन जीरो सात कटिहार amrapali express कटिहार से दो बीस घंटे दो घंटे बीस मिनट विलंब से चलेगी, यानी कि रात्रि एक बज के पाँच बजे प्रस्थान करेगी दोस्तों। दोस्तों चार मार्च को ये amrapali express. अगर आप इस ट्रेन में ट्रैवल करने वाले हैं तो ये भी दोस्तों विलंब से प्रस्थान करेगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसा मैंने कहा दोस्तों बहुत जल्द दोस्तों रक्सौल से यहाँ देख सकते हैं हम रक्सौल जोगबनी नई ट्रेन दोस्तों उद्घाटन स्पेशल रेक कोचिंग डिपो पहुंच गई है, जल्दी इसका उद्घाटन किया गया। तो दोस्तों बहुत जल्द दोस्तों रक्सौल से जोगबनी के लिए नई ट्रेन चलेगी, जो कि दोस्तों साप्ताहिक ट्रेन रक्सौल से सीतामढ़ी, दरभंगा, झाझरपुर, निर्मली, सरायगढ़, रघुपुर, ललितग्राम, फारबिसगंज होते हुए जोगबनी तक जाएगी। तो दोस्तों बहुत जल्द दोस्तों रक्सौल से जोगबनी के लिए नई ट्रेन चलने वाली है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसा मैंने कहा दोस्तों रांची गोड्डा एक्सप्रेस और मालदा टाउन एक्सप्रेस दोस्तों रुकने वाली है धरहरा स्टेशन पर। यहाँ देख सकते हैं एक मार्च यानी कल से दोस्तों आगामी एक मार्च से धरहरा स्टेशन पर रुकेगी रांची गोड्डा और मालदा टाउन पटना एक्सप्रेस। समय सारणी यहाँ जारी हो गया। तो यहाँ देख सकते हैं एक छियासी जीरो तीन रांची गोड्डा एक्सप्रेस रात्रि एक बज के छः मिनट पे आएगी और एक बज के आठ मिनट पे दोस्तों डिपार्चर हो जाएगी धरहरा स्टेशन से। इसी तरह दोस्तों एक चौंतीस पंद्रह मालदा टाउन पटना एक्सप्रेस रात्रि एक उन्नीस में आएगी और एक बीस में डिपार्चर होगी। उसी तरह एक चौंतीस सोलह पटना मालदा एक्सप्रेस रात्रि एक तैंतीस में आएगी, एक चौंतीस में खुलेगी। तो दोस्तों धरहरा स्टेशन पर अब एक मार्च से रांची गोड्डा और मालदा टाउन एक्सप्रेस रुकने वाली है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसा मैंने कहा दोस्तों दो मार्च को न्यू जलपाईगुड़ी से खुलने वाली नई दिल्ली के बीच चलने वाली न्यू जलपाईगुड़ी नई दिल्ली सुपरफास्ट दो मार्च को यहाँ विलंब से चलेगी। तो यहाँ देख सकते हैं सूत्रों के अनुसार दिनांक दो मार्च दो हज़ार चौबीस को न्यू जलपाईगुड़ी से खुलने वाली एक पच्चीस तेईस न्यू जलपाईगुड़ी नई दिल्ली सुपरफास्ट एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से तीन घंटे दस मिनट विलंब से प्रस्थान करेगी, जो कि न्यू जलपाईगुड़ी से प्रस्थान सुबह ग्यारह पैंतीस बजे होगी और खगड़िया आने के समय दोस्तों सत्रह बजे खगड़िया पहुंचेगी। तो दोस्तों न्यू जलपाईगुड़ी से खुलने वाली ये ट्रेन भी दोस्तों दो मार्च को तीन घंटे दस मिनट विलंब से प्रस्थान करेगी। तो चलिए दोस्तों ये थी आज की कुछ मुख्य अपडेट। दोस्तों अगर आप इस रूट पर ट्रैवल करने वाले हैं और इन सभी ट्रेन में ट्रैवल करने वाले हैं avadh assam express या फिर दोस्तों amrapali express या फिर दोस्तों न्यू जलपाईगुड़ी नई दिल्ली एक्सप्रेस में, तो दोस्तों ये सभी ट्रेनें दोस्तों अलग अलग डेटों पर विलंब से चलने की सूचना है। तो चलिए दोस्तों ये थी आज की कुछ अपडेट। अगर आपकी कोई राय है इस विषय में तो आप हम अपनी राय कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो भी मैं कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और इंडियन रेलवे जुड़ी अपडेट और ट्रेन जुड़ी इन्फॉर्मेशन से जुड़े रहने के लिए आप मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही दोस्तों आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर भी दोस्तों जरूर फॉलो कर लें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में फिर फिर किसी नई अपडेट के साथ। Thank you for watching.